नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपको ऐसे छह पौधे दिखाने वाला हूं जो कि मेरा पसंदीदा plant है और इनके बिना मेरा विंटर गार्डन इनकम्प्लीट है दोस्तों। ये सभी बहुत बढ़िया फ्लावरिंग करते हैं और इनके बारे में जानकारी भी दूंगा। पहला है देखिए Kalanchoe. Kalanchoe दोस्तों बहुत सुंदर पौधा है और मेरा सबसे फेवरेट में से एक है दोस्तों। इसका खास बात है ये लॉन्ग लास्टिंग वाला होता है और फूल दोस्तों इसका नवंबर से लेके आपका अप्रैल तक जाता है। तो छोटा गमला में होता है और बहुत सारा फूल देने वाला पौधा है, गार्डन में कलर ऐड करता है और नर्सरी में ये बहुत कॉस्टली भी रहता है। तो ये दोस्तों मैं बहुत सारा लगाता हूँ और मदर plant से बहुत सारा बनाता हूँ। ये देख सकते हैं आप एक एक गमले में कितना सारा फूल आया है और फूल देखने में भी मल्टी पेटल है, सिंगल पेटल भी आता है इसका, लेकिन ये मल्टी पेटल सब दोस्तों बहुत बढ़िया दिखते हैं। इसका छः सात कलर आता है और रेड सबसे हार्डी होता है और ये दोस्तों आसानी से मरता नहीं है। देखिए ऑरेंज और पिंक येलो सब आता है इसका, वो थोड़ा सब सेंसिटिव रहते हैं बाकी सब। और ये देखिए सेकंड है Dahlia. Dahlia दोस्तों मेरा गार्डन में बहुत बढ़िया से खिला है इस साल और देखिए बाई कलर है और कुछ कुछ भी खिला है और ये साइज में बहुत बड़ा रहता है और देखने में बहुत कमाल का है दोस्तों। ये जब खिलता है गार्डन के बाकी फूल सब फीके पड़ जाते हैं क्योंकि एक एक फूल इसका आठ से दस इंच तक आता है। ये सब केनिया वैरायटी है और Dahlia के केयर के ऊपर मैं एक रिसेंटली वीडियो लाया था, वो आप नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। Dahlia दोस्तों बहुत सस्ता plant है, पाँच रुपया सात रुपया में मिल जाता है इसका सैपलिंग और देखने में देखिए बहुत सुंदर है। Dahlia आपके एरिया में अगर नहीं मिलता है तो आप ट्यूबर ऑनलाइन मंगा के लगा सकते हैं, लेकिन गर्मी वाले एरिया में ये थोड़ा होता नहीं है। और जब टेम्परेचर आपका डाउन होता है फूल का साइज कलर शेप और बढ़िया आता है। और ख़ासकर आपका अगर दिसंबर लास्ट जनवरी फर्स्ट में ये खिल जाए दोस्तों तो बहुत बढ़िया रहता है। और देखिए साइज भी इसका बहुत बड़ा आता है दोस्तों, फूल भी सात आठ दिन लास्टिंग करता है और उसके बाद नीचे से और भी फूल खिलते रहते हैं। तो सब वैरायटी Dahlia का अच्छा लगता है। इसका मिनी और पॉम्पॉम वैरायटी भी आता है, लेकिन ये लार्ज वैरायटी सब दोस्तों आपको लगाना चाहिए। और इस बार अगर आप मिस कर गए हैं तो अगले साल इसे अक्टूबर नवंबर में ज़रूर आप लगाइएगा। और इसके लिए बड़ा सा पॉट चाहिए, बड़े से पॉट में ये बहुत सुंदर से होता है।
थर्ड पौधा है हमारा एशियाटिक लिली। एशियाटिक लिली दोस्तों बहुत कमाल का कलर ऐड करता है और देखने में प्लास्टिक जैसा ही लगता है। ये मैं बहुत अर्लियर लगा दिया था और ये मेरा नवंबर लास्ट में ही खिल गया था। और नवंबर, दिसंबर, जनवरी बहुत बढ़िया टाइम रहता है। अगर आप आगे पीछे करके लगाते हैं तो आपके गार्डन में ये पूरे विंटर फूल देता रहता है दोस्तों। और साइज़ देखिए, देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और ये नॉन सेंटेड रहता है। ओरिएंटल लिली जो रहता है वो उसमें दोस्तों सेंट होता है, लेकिन ये वाला नॉन सेंटेड है, लेकिन देखने में देखिए प्लास्टिक जैसा आपको लगेगा। और फूल आपका लास्टिंग करता है छः से सात दिन। और उसके बाद देखिए साइड में और भी बड़ रहता है और एक एक करके ये बर्ड सब खिलते रहते हैं। इसका भी छः सात कलर आता है और देखने में सभी बहुत बढ़िया लगते हैं। और साइज भी देखिए दोस्तों, बहुत कमाल का साइज रहता है इन सभी का। आइए नेक्स्ट पौधे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा स्टैंडर्ड Gerbera. स्टैंडर्ड Gerbera दोस्तों बहुत कमाल का फूल है और इसका लॉन्ग लास्टिंग के लिए ये जाना जाता है। ये एक एक फूल इसका 20 दिन तक लास्टिंग करता है, खासकर विंटर में। और ये दोस्तों साइज में भी बहुत बड़ा रहता है और हाइट में खिलता है। मिनी Gerbera जो रहता है शॉर्ट हाइट में खिलता है, लेकिन ये सब आपका हाइट में खिलेंगे और फूल बहुत बड़ा साइज में देंगे। मार्केट में जो कट flower सब मिलते हैं यही वैरायटी रहते हैं और इसका बहुत सारा कलर आता है दोस्तों। कोई भी कलर आप Gerbera का लगाइए, पैसा उसूल plant है और plant भी कॉस्टली रहता है। नर्सरी में दो सौ ढाई सौ रुपया इसका प्राइस रहता है। मेन बात है ये एक परमानेंट plant है और एक के बाद एक ये फूल देता रहेगा दोस्तों किसी भी सीज़न में। लेकिन विंटर इसका सबसे बढ़िया सीज़न रहता है और विंटर में बहुत फूल इसका लास्टिंग भी करता है और plant भी दोस्तों क्लाइमेट उसको सूट करता है विंटर का। बारिश में थोड़ा ये प्रॉब्लम कर सकता है आपको। नेक्स्ट plant है हमारा दोस्तों Bougainvillea. Bougainvillea को कौन भूल सकता है। विंटर में खासकर ये बहुत बढ़िया लगता है और फूल इसका एक महीना के ऊपर टिकता है दोस्तों। तो Bougainvillea मेरा फेवरेट में से एक है और बहुत इजी टू केयर है। बिगिनर्स भी केयर कर सकता है इसको। पानी बहुत कम चाहिए और आप अगर नेगलेक्ट भी करते हैं plant को तो plant बचता है और फूल भी देता रहता है। Bougainvillea का बहुत सारा कलर आता है और जितना भी कलर आप लगाइए कम है दोस्तों। और ये आपका खासकर विंटर और स्प्रिंग में बहुत ज़ोरदार फूल देता है। पत्ता एक भी नहीं दिखता है, बस फूल ही फूल रहता है अगर आप इसको fertilizer और अच्छे से केयर करते हैं तो। तो Bougainvillea दोस्तों लिस्ट में मेरा है। नेक्स्ट plant है Poinsettia. Poinsettia बहुत लॉन्ग लास्टिंग वाला फूल रहता है और देखने में बहुत बढ़िया लगता है दोस्तों। इसका बहुत सारा कलर आता है, बाई कलर, पिंक, रेड और वाइट। Poinsettia नर्सरी में प्राइस भी बहुत हाई रहता है, करीब आपका दो सौ रुपया से लेके चार सौ रुपया तक रहता है दोस्तों। plant के साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है और जितना सूट आता है उतना प्राइस ज़्यादा रहता है। सिंगल स्टिक वाला अगर आप लेंगे तो सौ रुपया में भी आपको मिल जाएगा, लेकिन बूसी plant अगर आप लेते हैं तो प्राइस इसका बहुत हाई रहता है और फूल भी इसका दोस्तों दो ढाई महीने के ऊपर टिकता है। और ये बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग वाला फूल है और एक बार इसका पत्ते का कलर चेंज हो जाए दोस्तों तो बहुत दिन तक चलता है, पूरे विंटर ये ऐसा ही रहता है। विंटर क्या दोस्तों, मेरा अगले साल ये अप्रैल तक ऐसा ही था, समर तक भी जाता है अगर आप इसे छाँव में रखते हैं तो। Poinsettia एक बहुत बढ़िया चॉइस है और आपके गार्डन में ये कलर ऐड करता है। ये दोस्तों गर्म एरिया में थोड़ा प्रॉब्लम करता है, लेकिन समर में अगर आप इसका देखभाल कर लिया और इसे बचा लिए तो अगले साल भी ये आपको बहुत सारा फूल देता है। और plant आपका जितना पुराना रहता है, जितना ब्रांच निकालता है दोस्तों, उतना बढ़िया है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, सर हमारा Poinsettia में ग्रोथ नहीं आ रहा है या फिर पत्ता गिर रहा है। तो देखिए अगस्त में इसका रिपोर्टिंग ज़रूरी है। अगस्त में अगर आप इसका रिपोर्टिंग करते हैं तो plant आके बहुत अच्छा करता है और ग्रोथ लेता है। अगर उसी पॉट में आप इसको लगे हुए रह, रख देते हैं और नहीं देखभाल करते हैं तो दोस्तों तो आगे अच्छा नहीं कर पाता है ये। ये डॉटेड वैरायटी सब देखिए बहुत सुंदर रहता है देखने में। ये डॉटेड वैरायटी को जिंगल बेल Poinsettia बोलते हैं और ये दोस्तों बाई कलर रहने के लिए खास लगता है और मेरा फेवरेट में से एक है। ये मेरा लिस्ट में ज़रूर रहता है, विंटर इसके बिना अधूरा है मेरा। और ये देखिए आपका गुलाब, गुलाब को कौन भूल सकता है दोस्तों, विंटर का सबसे बढ़िया plant, लेकिन हाई मेंटेनेंस वाला plant है और इसको थोड़ा केयर चाहिए। तो गुलाब आसान बात नहीं है दोस्तों लगाना, और अगर इसका केयर आपको आ गया तो बहुत सारा फूल देता है आपके गार्डन में। गुलाब का आईडी भी बहुत सारा रहता है और अच्छा अच्छा आईडी सब सिलेक्ट करके आप plant सब लगाइए। ये जो सामने देख रहे हैं ये डबल डिलाइट है दोस्तों। plant भले ही आप चार या पाँच रखिए, लेकिन गुलाब रखिए और उसको देखभाल कीजिए, अच्छे से केयर कीजिए। गुलाब के ऊपर मेरा बहुत सारा वीडियो है, उसे आप देख सकते हैं। मैं कोई हार्ड प्रोसेस नहीं बताता हूँ, इजीली आप कैसे लगा सकते हैं वैसा वाला प्रोसीजर बताता हूँ दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और इनमें से कितना plant आपके पास है ज़रूर कमेंट करके लिखिएगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए पौधे के साथ। नमस्कार।